Hello students, welcome to my channel Simplified Classes. मैं हूं Dr. Nisha. आज हम पढ़ेंगे बच्चों Chapter 4 Animal kingdom का Part - 2। Part 1 में हमने पढ़ा था basis of classification, level of organisation, symmetry, diploblastic, triploblastic, segmentation, coelom and notochord के बारे में, जो कि यहाँ आप देख सकते हो चार्ट में मेंशन है। ये एक बार चार्ट में आपको फिर से बता देती हूँ, सो डैट जब हम phyum Porifera या फिर हम आगे फर्दर स्टडीज़ करें तो आपको एक बार रिकॉल हो जाए। हमने क्या देखा था बच्चों? किंगडम था, level of organisation, symmetry, body cavity और सीलोम, और यहाँ पे क्या दे रखा है, फाइलम। अगर हम एनिमिलिया को हमने लिया था, ये क्या था, मल्टी सेलुलर, और इसको डिवाइड कैसे किया था, सेलुलर लेवल पे और टिश्यू ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल पे। अगर हम बात करते हैं सेलुलर लेवल पे तो ये क्या होते हैं, मोस्टली एसिमेट्रिकल होते हैं, एसिलोमाटा, और एग्जाम्पल इसका क्या हो गया, पोरीफेरा। ये देखिए, तो अगर आप ये चार्ट देख रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा है कि यहाँ से आप 4 पॉइंट्स एटलीस्ट बता सकते हैं कि यस, पोरीफेरा में क्या हो गया, एसिलोमाटा हो गया, मोस्टली एसिमेट्रिकल हो गया, और क्या हो गया, ये सेलुलर लेवल हो गए। उसी तरीके से बच्चों यहाँ पे टिश्यू ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल है, इससे दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहला क्या हो गया, रेडियल, क्या रेडियल क्या हो गया, सिमेट्री, तो रेडियल सिमेट्री, और ये क्या हो गया, बायलैटरल सिमेट्री। रेडियल सिमेट्री की अगर हम पहले बात करेंगे तो एसिलोमाटा है, और इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, Cnidaria, जिसको हम क्या कह रहे हैं, सियोलेंट्राटा, और दूसरा क्या हो गया, Ctenophora. Next is bilateral symmetry, इससे 3 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला क्या हो गया, विदाउट बॉडी कैविटी, अगर बॉडी कैविटी नहीं है उसे हम क्या कहेंगे, एसिलोमेट्स, जिसका एग्जाम्पल क्या हो गया, प्लेटीहेलमिन्थस। और उसके बाद विथ अ फॉल्स सीलोम, अगर फॉल्स सीलोम है उसे हम क्या कहते हैं, सीडोसिलोमाटा। एग्जाम्पल क्या हो गया इसका, फाइलम कौन सा है, Aschelminthes. And the last one is with a true coelom या फिर सीलोमेट्स। इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या है, एनिलिडा, ऑर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्माटा, हेमिकॉर्डाटा और कॉर्डाटा। तो ये तो बच्चों मैंने आपको बस 2 मिनट में थोड़ा रिकॉल करा दिया है। तो हम स्टार्ट करते हैं Part - 2 फ्रॉम phyum Porifera. पोरीफेरा में बच्चों क्या दे रखा है, ये ध्यान से देखिए। जो members of this phylum are commonly known as sponges, जो इस मेंबर में जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं उसको हम क्या बोल रहे हैं बच्चों, हम स्पॉन्जेस बोल रहे हैं। दे आर जनरली मेराइन, ये क्या होता है, जनरली मेराइन होते हैं, और मोस्टली क्या हो गए, एसिमेट्रिकल एनिमल्स हो गए। ध्यान रखिएगा ये चीज़ हम देख चुके हैं, ये क्या हो गया, एसिमेट्रिकल हो गए। Next is these are primitive multicellular animals, ये क्या है, मल्टीसेलर प्रिमिटिव है और मल्टीसेलर हो गए, और they have a cellular level of organisation. अब आप कहोगे हम इतनी सारी चीज़ें याद कैसे करें, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। तो ये जो चार्ट बने हुए हैं बच्चों, ये जो दे रखा है, ये फिगर 4.4 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जो क्लासीफाई किया गया है। द स्पंजेस हैव, स्पंजेस में क्या हो गया, हैव द वाटर ट्रांसपोर्ट या फिर कैनाल सिस्टम प्रेजेंट है, ये जो स्पंजेस आप देख रहे हो। नेक्स्ट इज Water enter through a minute pore ostia in the body wall into a central cavity. अब आप इसको ध्यान से सुनिए बिकॉज यहाँ पे थ्री नए टर्म्स दिए हुए हैं। माइन्यूट पोर्स जिसको आप क्या बोल रहे हो, ऑस्टिया। तो ये आप देख रहे हो ये छोटे छोटे, ये जो माइन्यूट पोर्स है ये क्या हो गए, ऑस्टिया हो गए। In a body wall into a central cavity. अगर हम कैविटी की अगर हम बात करेंगे सेंट्रल कैविटी, तो वो क्या हो गया, स्पंजोसील। मतलब ये वाला जो अंदर कैविटी देख रहे हो ये क्या हो गया बच्चों, spongocoel. From where it goes out through the osculum. अब एक और यहाँ पे वर्ड यूज होता है टर्म ऑस्कुलम। ऑस्कुलम क्या हो गया, ये जो ओपनिंग है बच्चों इसको क्या बोल रहे हैं, ऑस्कुलम। तो यहाँ पे तीन चीज़ें हैं। पहला क्या देखा आपने, ऑस्टिया। ऑस्टिया क्या हो गया, जो माइन्यूट पोर्स प्रेजेंट है ये तो ऑस्टिया हो गया। उसके बाद स्पॉन्जोसील क्या हो गया, जो कैविटी है। ऑस्कुलम क्या हो गया, जो अपरमोस्ट लेयर है। तो मैं एक बार फिर से पढ़ लेती हूँ सो डैट आपको समझ में आ जाए। Water have a transport और अ कैनाल सिस्टम प्रेजेंट है, ठीक है। Water enter through a minute pores. Water enter कैसे हो रहा है, ये जो माइन्यूट पोर्स है इसके थ्रू एंटर हो रहा है, जिसको हम ऑस्टिया बोल रहे हैं। In a body wall into a central cavity. Central cavity क्या हो गया, spongocoel. From where it goes out through the osculum. और जो वाटर एंटर हुआ है थ्रू द ऑस्टिया वो गया कहाँ पहले, कैविटी का क्या नाम है, स्पॉन्जोसील। और उसके बाद ये वाटर कहाँ से बाहर निकल रहा है, थ्रू द ऑस्कुलम। समझ में आ गया होगा बच्चों। This pathway of the water transport is helpful in food gathering. ये जो वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम है ये किस चीज़ में हेल्प कर रहा है, गैदरिंग में हेल्प कर रहा है, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज में, या फिर रिमूवल ऑफ वेस्ट में। तो ये सारे मेडिकल क्वेश्चन है। डाटा आपसे पूछ सकता है ये जो पाथवे ऑफ वाटर है ये किस चीज़ में हेल्प कर रहा है। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कि अगर पोरीफेरा में वाटर एंटर कर रहा है तो कैसे एंटर कर रहा है। आपको ऑप्शन दे देंगे थ्रू ऑस्टिया, स्पॉन्जोसील और ऑस्कुलम। तो बहुत बच्चे को अगर वर्ड्स पता है तो ये तो पता लग जाएगा कि स्पॉन्जोसील तो कैविटी है, यहाँ से एंटर नहीं होगा। बट कंफ्यूजन कहाँ होगा, ऑस्टिया से एंटर हो रहा है या फिर ऑस्कुलम से एंटर हो रहा है। आप क्या बताओगे, ऑस्टिया जो कि माइन्यूट पोर्स है यहाँ से ये एंटर हो रहा है, उसके बाद ये कहाँ जा रहा है, स्पॉन्जोसील में। नेक्स्ट ये एग्जिट कहाँ से कर रहा है, थ्रू द ऑस्कुलम। तो ये भी क्या हो गया, मेडिकल क्वेश्चन है। नेक्स्ट मेडिकल क्वेश्चन तो आपको मैंने बता ही दिया है किस चीज़ में हेल्प कर रहा है ये, गैदरिंग में, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज में and the removal of waste में। तो ये आपको सीबीएसई पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी यहाँ से क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए, कोनोसाइट्स या फिर collar cells line the spongocoel. अब ये जो कैविटी है यहाँ पे स्पॉन्जोसील, इसमें क्या हो गया, सेल्स प्रेजेंट है। अब जो सेल्स प्रेजेंट है उसका नाम क्या होगा, कोनोसाइट या फिर कॉलर सेल्स। लाइन किसके अंदर है, स्पॉन्जोसील में एंड द कैनाल। ये जो ये जो कैनाल बना हुआ है इसके अंदर कौन से सेल हो गए, कॉलर सेल्स हो गए या फिर कोनोसाइट्स प्रेजेंट है।
Digestion is intracellular. Digestion कैसा है? इंट्रासेलुलर। ये भी क्या है आपका मेडिकल क्वेश्चन है। The body is supported by the skeleton made up of spicules या फिर स्पॉन्जिन फाइबर। अब जो इनकी बॉडी है ये सपोर्ट कैसे हो रही है? स्पाइक्यूल्स या फिर spongin fibre. This is also a medical question. Question आ जाता है कि skeleton of a Porifera is made up of, तो आपको बहुत सारे एग्जाम्पल दे देंगे जिसमें से एक एग्जाम्पल क्या होगा, स्पाइक्यूल्स या फिर स्पॉन्जिन फाइबर। नेक्स्ट अगर हम इनके सेक्स के बारे में बात कर रहे हैं, ये क्या हो गया, sexes are not separate. Sexes क्या है, सेपरेट नहीं है। तो अगर जब सेक्स सेपरेट नहीं होता है तो इनको आप क्या बोलोगे, हर्मेफ्रोडाइट। मतलब क्या हो गया, that is the egg and the sperm are produced by the same individual. मतलब जो एग हो गया और स्पर्म हो गया, ये कौन प्रोड्यूस कर रहा है, सिंगल इंडिविजुअल इसे प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये भी मेडिकल क्वेश्चन है। जो स्पंजेस है ये क्या है, और उसके बाद जो स्पंजेस है इनमें रिप्रोडक्शन कैसे हो रहा है, तो दो तरीके से रिप्रोडक्शन हो रहा है इसमें, इसमें सेक्सुअली भी हो रहा है और एसेक्सुअली भी हो रहा है। So sponges reproduce asexually by fragmentation. अगर एसेक्सुअली होगा तो क्या होगा उसमें, by the fragmentation, and sexually by the formation of gamete. और अगर सेक्सुअली हो रहा है तो क्या होगा उसमें, गैमेट का फॉर्मेशन होगा। फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल, फर्टिलाइजेशन क्या हो गया, इंटरनल हो गया, और development is indirect having a larval stage. इसमें क्या हो गया, लार्वल स्टेज प्रेजेंट होता है which is morphologically distinct from adult. ये क्या हो गया, मॉर्फोलॉजिकली डिस्टिंक्ट है फ्रॉम एडल्ट से। अब यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे Porifera का। ये ए में क्या हो गया, साइकॉन, बी में क्या हो गया, यूस्पॉन्जिया, दिस वन, और सी में क्या हो गया बच्चों, स्पॉन्जिला। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है स्पॉन्जिला बिलोंग्स टू फाइलम, तो आपको बहुत सारे फाइलम दे देंगे, Porifera, Cnidaria, एस्केलमेंथिस, नेमैथेलमेंथिस, तो आपके पता होगा स्पॉन्जिला Porifera का है, या फिर यूस्पॉन्जिया, तो ये नाम से ही पता लग रहा है स्पॉन्जिला, ठीक है, जिसमें स्पंजेस है, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या देखा था, तो members of phylum are commonly known as sponges. तो आप यूस्पॉन्जिया, साइकॉन, स्पॉन्जिला, तो ये नाम क्या हो गए, कॉमन है, आप नाम सुन के आप बता सकते हो कि ये कौन से फाइलम में इंक्लूड होंगे। सो क्लियर है बच्चों, चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। और एग्जाम्पल्स क्या दे रखा है, साइकॉन जिसको हम क्या बोलते हैं, scypha, Spongilla fresh water sponge. यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है, क्वेश्चन दे देते हैं fresh water sponge is, option दे देंगे, साइकॉन दे देंगे, स्पॉन्जिला दे देंगे, यूस्पॉन्जिया दे देंगे, ठीक है। तो आप किसे टिक करोगे, फ्रेश वाटर स्पंज क्या हो गया, स्पॉन्जिला। नेक्स्ट इज यूस्पॉन्जिया भी पूछते हैं कि बाथ स्पंज कौन सा इनमें से, तो आप किसे टिक करोगे, यूस्पॉन्जिया। ये भी मेडिकल क्वेश्चन है, क्वेश्चन काफ़ी बार आए हुए हैं। तो बच्चों हमने phyum Porifera पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे अबाउट फाइलम सियोलेंट्राटा, जिसको आप Cnidaria भी बोलते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है, सियोलेंट्राटा को ही बच्चों हम Cnidaria बोलते हैं। दे आर एक्वेटिक, ये एक्वेटिक है और मोस्टली मेराइन है।
और ये सिसाइल है या फिर फ्री लिविंग है, ये तो या एक जगह रह सकते हैं या फिर फ्री लिविंग रह सकते हैं। सिमेट्री की बात करेंगे तो रेडियल सिमेट्री है। फिगर 4.6 ये आप देख सकते हैं। और the name Cnidaria is derive from, ये जो इनका नाम दे रखा है Cnidaria, ये कहाँ से डिराइव कर रहे हैं? डिराइव फ्रॉम नाइडोब्लास्ट या फिर नाइडोसाइट्स। सी साइलेंट होता है बच्चों, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे भी आप सी, Cnidaria नहीं बोलोगे, सी क्या हो गया, साइलेंट है, इसको आप Cnidaria बोलोगे। तो यहाँ पे भी इसे क्या बोलोगे, नाइडोब्लास्ट या फिर नाइडोसाइट्स। तो ये जो नाम है ये कहाँ से डिराइव्ड है, नाइडोब्लास्ट से या फिर नाइडोसाइट्स। मतलब क्या हो गया, which contain the stinging capsule और अ निमेटोसाइट। इसमें क्या प्रेजेंट है, स्टिंगिंग कैप्सूल प्रेजेंट है और निमेटोसाइट्स प्रेजेंट है। कहाँ पे प्रेजेंट है, present on the tentacles on the body. ये जो कहते हैं ना, ये क्या हो गया, tentacles of the body. Cnidoblast are used for, अब ये जो नाइडोब्लास्ट है यहाँ जो हम बात कर रहे हैं, किस चीज़ में हेल्प कर रहा है ये, एनकरेजिंग में, मीन्स होल्ड करने में, डिफेंस करने में अपने आप को बचाने के लिए, या फिर capture of the prey, prey को बचाने के लिए, प्रे को कैप्चर करने के लिए और अपने आप को डिफेंस करने के लिए और एनकरेज करने के लिए। तो फंक्शन अगर आपको सीबीएसई में भी पूछ सकते हैं कि फंक्शन ऑफ नाइडोब्लास्ट, आप क्या बताओगे यहाँ पे, एनकरेज करने के लिए, डिफेंस और कैप्चरिंग ऑफ द प्रे। या फिर मेडिकल में आपको पूछ सकता है नाइडोब्लास्ट are use for, option दे देंगे और डी में दे देंगे ऑल द अबव। आप किसे टिक करोगे, all the above, because cnidoblast हर चीज़ में हेल्प कर रहा है। Cnidarian exhibit the tissue level of organisation and are diploblastic. तो अब इसमें अगर हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे, ये क्या हो जाएंगे, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, और बॉडी क्या है, diploblastic. They have a central gastrovascular cavity. अब अगर हम इनके कैविटी के बारे में बात करते हैं तो कौन सी कैविटी है यहाँ पे, गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी। तो हमने स्पंजेस में क्या देखा था, कौन सी कैविटी थी, स्पॉन्जोसील। तो यहाँ पे बच्चे बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। और इसमें with a single opening mouth on hypostome, hypostome में क्या हो गया, एक सिंगल ओपनिंग प्रेजेंट है। नेक्स्ट क्या है, digestion is extra cellular and intercellular. Digestion क्या हो गया, एक्स्ट्रा सेलुलर है और इंट्रासेलुलर भी है। Some of the cnidarians, example क्या हो गया, कोरल। कोरल किसके अंदर आ रहा है, निडारियन के अंदर आ रहा है। Have a skeleton composed of calcium carbonate. So जो फाइलम सियोलेंट्राटा है जिसका एग्जाम्पल कोरल है, उनमें जो स्केलेटन है वो किस चीज़ से बने हुए हैं, कैल्शियम कार्बोनेट के। मैं आपको बता देती हूँ कि हमने पोरीफेरा में क्या पढ़ा था, जो स्केलेटन है वो किससे बने हुए थे, स्पाइक्यूल्स या फिर स्पॉन्जिन फाइबर्स से। तो थोड़ा जब रिलेट करके आप पढ़ोगे तो कंफ्यूज नहीं होगे। Cnidarian exhibit two basic form. अब ध्यान से सुनिए, यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से राइज होते हैं। जो Cnidaria है वो क्या एग्जिबिट करता है, टू बेसिक फॉर्म, जिसको आप क्या बोलते हो, पॉलिप बोलते हैं और मेडुसा बोलते हैं। फिगर आप देख सकते हो 4.6 में, ये दिख रहा है आपको।
The former is a sessile. Former क्या होता है? पहले वाला, मीन्स हम बात किसके बारे में कर रहे हैं? पॉलिप के बारे में। ये क्या है? सिसाइल है and a cylindrical form like hydra. और ये कैसा फॉर्म है? सिलेंड्रिकल है, जैसे हाइड्रा या फिर एडामसिया। तो यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है कि पॉलिप कैसा हो गया? ये सिसाइल हो गया और ये सिलेंड्रिकल है जैसे हाइड्रा या फिर Adamsia. Whereas the latter is, latter means किसके बारे में बात हो रही है अब? मेडुसा के बारे में। तो अब मेडुसा कैसा हो गया? ये अम्ब्रेला शेप्ड है और फ्री स्विमर है, जैसे क्या हो गया? ऑरेलिया एंड जेलीफिश। तो यहाँ पे क्वेश्चंस आएंगे जो फ्री लिविंग है या फिर फ्री स्विमिंग है, ये कौन कौन से होंगे? ऑरेलिया या फिर जेलीफिश। और हमने देखा था पॉलिप, उसके एग्जाम्पल क्या देखा था हमने? हाइड्रा एंड एडामसिया। और मेडुसा का हमने क्या एग्जाम्पल देख लिया बच्चों? ऑरेलिया या फिर आप उसको जेलीफिश कह सकते हो। Next is those cnidarian which exist in both the form, ये जिसको आप क्या कहते हो? ऑल्टरेशन ऑफ जनरेशन, तो उसको एक टर्म क्या दे रखा है? मेटाजेनेसिस। तो ध्यान से सुनिए, अगर क्वेश्चन आता है ऑल्टरेशन ऑफ जनरेशन किसमें शो होता है, क्या बताओगे? सियोलेंट्राटा या फिर Cnidaria. या फिर क्वेश्चन आपको पूछ सकता है कि ऑल्टरेशन ऑफ जनरेशन को क्या कहते हैं हम, क्या बताओगे आप? Metagenesis. That is polyp produce medusa. ये जो हमने पॉलिप देखा ये क्या प्रोड्यूस करता है? मेडुसा को प्रोड्यूस कर रहा है। कैसे? एसेक्सुअली। पॉलिप जब मेडुसा को प्रोड्यूस करेगा, मैं क्लियर कर देती हूँ आपको ईजिली विजिबल हो जाए। अगर बच्चों पॉलिप मेडुसा को प्रोड्यूस कर रहा है, यहाँ देखिए पॉलिप प्रोड्यूस मेडुसा, कैसे? एसेक्सुअली। और अगर मेडुसा प्रोड्यूस कर रहा है, ऑपोजिट हो गया, अगर मेडुसा क्या कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है किससे? पॉलिप को सेक्सुअली, तो एग्जाम्पल क्या हो गया? ओबीलिया। तो ध्यान रखिए, पहला क्या हो गया? पॉलिप टू मेडुसा, और दूसरा क्या हो गया? मेडुसा टू पॉलिप। अगर पेलुसा पॉलिप से अगर मेडुसा जा रहा है तो ये क्या हो गया? एसेक्सुअली। और मेडुसा से अगर पॉलिप जा रहा है तो ये क्या हो गया? सेक्सुअली। पहले का एग्जाम्पल क्या हम देख रहे हैं? दिस वन, ये आपका होता है ओबीलिया का, ठीक है। तो इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है बिकॉज यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन आते हैं और काफ़ी बार 2013 में भी क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ से कि पॉलिप से मेडुसा में अगर जा रहा है तो कैसे हो रहा है, बाई सेक्सुअली या फिर एसेक्सुअली। तो आप क्या टिक करोगे? एसेक्सुअली। एग्जाम्पल्स अगर आप देखना चाहेंगे, क्या हो गया? फाइसेलिया, जिसको हम क्या बोलते हैं? Portuguese man of war. Next is Adamsia, जिसको हम सी एनिमोन बोलते हैं, और पेनेटुला जिसको सी पेन, गोर्गोनिया सी फैन, और मेंड्राइना जिसको हम क्या बोलते हैं? Brain coral. यहाँ पे आप फिगर भी देख सकते हो, ये क्या हो गया? ए में ऑरेलिया मतलब मेडुसा हो गया, और बी में क्या हो गया बच्चों? एडामसिया जो कि पॉलिप, सी दिस वन। तो समझ में आ गया बच्चों, क्लियर हो गया। और ये देख सकते हैं आप डायग्रामेटिक व्यू ऑफ नाइडोब्लास्ट, ये दिख रहा है, ये डायग्रामेटिक व्यू है किस चीज़ का? नाइडोब्लास्ट का। क्लियर हो गया बच्चों।
Next is phylum Ctenophora. अब phyum Ctenophora में क्या है, यहाँ पे भी ध्यान रखना है, सी क्या हो गया, सी साइलेंट है। Cnidaria में भी हमने क्या देखा था, सी वहाँ पे साइलेंट था। Ctenophore commonly known as sea walnut, हम इनको क्या बोलते हैं बच्चों, सी वॉलनट बोल रहे हैं। और उसके बाद या तो आप बोल सकते हो क्या, कॉम जेलीज। तो दो नाम हो गए, सी वॉलनट या फिर कॉम जेलीज। ये क्या हो गया, एक्सक्लूसिवली मेराइन है। एक्सक्लूसिवली मराइन मतलब कि वो सिर्फ मराइन ही है, वो और कहीं एक्वेटिक नहीं है, वो सिर्फ क्या हो गए, मराइन हो गए। और सिमेट्री की बात करेंगे, ये रेडियल सिमेट्री है, डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइज ऑर्गेनिज्म है with a tissue level of organisation. इसमें भी क्या हो गया, tissue level of organisation. Body क्या बियर करता है, eight external row of ciliated comb plate. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी अलग फीचर्स है। बॉडी क्या बियर कर रहा है इसमें, eight external row of ciliated comb plates. ये देख रहे हो आप ये figure, which help in locomotion. तो ये किस चीज़ में हेल्प कर रहा है, लोकोमोशन में हेल्प कर रहा है। फिगर कहाँ है, 4.8, ये आप देख चुके हो। एग्जाम्पल ऑफ टीनोफोर या फिर उसका नाम क्या है, प्लूरोब्रैंकिया। नेक्स्ट इज, अगर डाइजेशन की बात हो रही है तो digestion is both extracellular and intracellular. और बायोल्यूमिनेंस क्या हो गया, the property of a living organism to emit light is well mark in the ctenophore. तो जो देखते हो ना बायोल्यूमिनेंस क्या हो गया, प्रॉपर्टी किस चीज़ के लिए, लाइट को एमिट करने के लिए, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आप देख सकते हो किसमें, Ctenophora में। सेक्सेस की अगर हम बात करेंगे, इसमें सेपरेट नहीं है। Reproduction takes place only by a sexual means. So reproduction कैसे हो रहा है, सेक्सुअल मीन्स से। और fertilization is external and internal development. Fertilization external है और डेवलपमेंट कैसा हो गया, विद इंटरनल डेवलपमेंट है। एग्जाम्पल क्या हो गया बच्चों, प्लूरोब्रैंकिया, और दूसरा क्या हो गया, टीनोप्लाना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कंप्लीट हो गए बच्चों Ctenophora. नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे अबाउट फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेस।